Thor Love and Thunder के post credit scene में हमें Hercules का character देखने को मिला और in future हमें Hercules proper action में भी जरूर देखेगा वैसे comics में Hercules और Thor के बीच में कई बर class हुआ है और आज हम Hercules की comics से उन top 10 strongest powers के बारे में बात करने वाले हैं जिससे कि उसने comics में Thor को भी अच्छी टक्कर दी हुई है और उसे knockout किया हुआ है तो स्वागत है अपका Super BNP चैनल के एक और नए वीडियो में जहा हम बात करने वाले Hercules की powers और strength के बारे में तो वीडियो को पूरा जरूर देखना और इस golden mask के साथ Hercules ने comics में Thor को उसके मियोल निर्ख साथ कड़ी टक्कर दी हुई है और knockout भी किया हुआ है हरकुलिस एक toughest god है जिसके पास limitless amount of energy और stamina है उसकी body fetish toxic को produce नहीं करती है जिससे कि वो continuously 100% effort के साथ लंबे time तक fight कर सकता है हरकुलिस hand-to-hand combat में master है जिस वज़े से उस पर होने वाले attacks को dodge करना उसके लिए काफी ज़्यादा जरूरी है और यही पर काम आती है उसकी reflexes की powers हरकुलिस आसानी से arrows को dodge कर चुका है lightning, fast punches और laser beam को भी अपने reflexes से dodge कर चुका है इन reflexes को वो battle में attack और defense के लिए काफी अच्छे से use करता है जो उसे बीच में आने वाली हर problem के लिए prepare रखता है हरकुलिस के पास quicksilver या मकारी की तरह super speed तो नहीं है लेकिन अपने massive size के होते हुए भी हरकुलिस extra ordinary fast speed से move कर सकता है हरकुलिस huge amount of force के साथ काफी अच्छे speed से run कर सकता है च्यादातर super heroes के पास flying abilities होती है जिससे कि वह हवा में उड़ सकते हैं लेकिन हरकुलिस के पास ऐसी कोई भी ability नहीं है वह हवा में उड़ने वाले open end के against अपने powerful jump से fight करता है हरकुलिस एक बार में 100 feet तक आसानी से jump कर सकता है और अपने powerful jump से वह हलक की तरह ही jump based attack भी कर सकता है हरकुलिस के 12 labors को पूरा करने और उसकी strength की fits को देखने के बाद juice ने उसे god बना दिया और इसके साथ ही हरकुलिस को immortality का वरदान भी मिल गया और हरकुलिस कई सारी centuries से जीनदा है लेकिन अब भी उसकी personality एक adult वाली है जिससे की वो tough setup ओपनेंट के against भी continuously fight कर सकता है और यह है उसे advantage भी देती है उस fight में MCU में थोर और हल्क बहुती ज्यादा durable character है जुन्होंने कई बार explosion पंचेज और उचाई से गिरकर भी survive किया है लेकिन हरकुलिस इनसे भी एक कदम आगे है Comics में उसने Deuce के Thunderbolt और Thor के Mjolnir के full blast तक को survive कर लिया था वैसे हरकुलिस के पास खुद को protect करने के लिए कोई armor या पिर कोई और दूसरा तरीका नहीं है और ऐसे में सिर्फ अपनी durability से ही वह strongest opponent के against fight कर बाता है और कई powerful gods और cosmic level opponent से fight करते हुए उनके दोरा कियागे attack को सहन कर प और हर्कुलिस आर्चरी में master है हर्कुलिस की strength और power के साथ उसकी यह skill उसके तीर से किये attack को और भी ज्यादा deadly बनाती है पर इससे वह Eternals, Olympian Gods और यहां तक की थौर के attack को भी जेल चुगा है और वह मार्वल के कई strongest villain को भी कड़ी टकर दे सकता है नमबर वन, Unparallel strength वार्वल कॉमिक्स में किसी भी character की strength को उसके weight lifting करने की capacity से मापा जाता है और हर्कुलिस की greatest strength class 100 की है जिसका मतलब है कि हर्कुलिस कम से कम 100 ton तक का weight lift कर सकता है और उसने कई बार इस limit को तोड़ा भी है एक बार हर्कुलिस ने Manhattan के पूरे Iceland को कुछ time के लिए lift किया हुआ था पर इसी वज़े से हर्कुलिस को God of strength भी कहा जाता है तो यह थी कॉमिक्स में हर्कुलिस की top 10 powers वैसे आपको क्या लगता है कि हर्कुलिस को MCU में भी कॉमिक्स जितना ही powerful और strong दिखाया जाएगा या नहीं कॉमेंट में जरूर बताना वीडियो अची लगी हो तो वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर on कर लेना मिलते हैं अगले वीडियो में